साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Sandeep beginner में। आशा करता हूं मेरे सभी प्यारे भाई बहन अपनी अच्छे तरीके से तैयारी कर रहे होंगे आगे आने वाले एग्जाम के लिए। देखिए, आप सभी को पता है कि जो UP पुलिस कांस्टेबल की जो वैकेंसी आई थी साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों की, उसके फॉर्म भी कंप्लीट हो गए, यानी कि उसके फॉर्म भर गए और फॉर्म की जो संख्या है मतलब हमारे विचारों से एकदम बिल्कुल परे रही, यानी कि सबने जो सोचा था पहले 20 लाख भरेंगे, फिर सोचा था जो एज में छूट मिलेगी थी उसके बाद सोचा था कि 30 से 35 लाख तक भर जाएंगे। 35 लाख सबको मैक्सिमम लग रहा था कि ज़्यादा से ज़्यादा इतने भर जाएंगे, लेकिन जो आपका आंकड़ा है वो 50 लाख को छू गया, जो कि एक तरीके से सपने की तरह था, जो कि किसी को अंदाजा नहीं था कि इतनी बड़ी संख्या में फॉर्म भरे जाएंगे। अब बात आती है एग्जाम डेट को लेकर के। आप सभी बहुत ज़्यादा एग्जाम डेट को लेकर के परेशान हो और परेशान होना आपका जायज भी है, इसमें कोई मतलब ऐसी गलत बात नहीं है, क्योंकि विद्यार्थी की ना एक अंदर से एक खूबी रहती है, जब तक उसको एग्जाम डेट की नहीं पता चल जाए या आप उसका अपना एक टारगेट पता नहीं चल जाए तब तक मतलब पढ़ाई का एक रिदम नहीं बन पाता। हालांकि आप अपनी अच्छे तरीके से तैयारी कर रहे हैं, वो अपनी जगह एक अच्छी बात है। तो देखिए, मैं आपको एग्जाम की बात बताऊं, जैसा कि आप सभी को पता है कि पहले से जो डेट चल रही थी एग्जाम को लेकर के कि पहले जो एग्जाम होगा आपका 11 फरवरी को होगा, ठीक है। लेकिन 11 फरवरी को आप सभी को पता है कि आर ओ आर का एग्जाम था, इसलिए वो नहीं हो पाया और बाद में जो एक डेट फिक्स हुई वो हुई 18 फरवरी की। तो अब बात यह आती है कि क्या अब 18 फरवरी को एग्जाम हो पाएगा। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि अब तक ये बिल्कुल तय मानिए आप कि अगर 50 लाख आपके फॉर्म नहीं भरे होते तो अब तक आपके UP पुलिस कांस्टेबल की एग्जाम डेट आउट कर दी जाती भर्ती बोर्ड के द्वारा, क्योंकि ये भर्ती बोर्ड को भी पता है कि जब तक थोड़ी बच्चों को सूचना पहले देनी पड़ती है जिस हिसाब से वो प्रिपेयर हो सके मतलब अपने एग्जाम को लेकर के। लेकिन अभी तक भर्ती बोर्ड की ओर से आपके जो अठारह तारीख जो फरवरी का जो एग्जाम होगा उसको लेकर कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं आ रही है। उसके दो रीजन है। पहली बात तो आपके 50 लाख प्लस फॉर्म भर गए, तो ये आपको भी पता है और पता क्या, सीधे सीधे जो हमारे भर्ती बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं रेणुका मिश्रा जी, उन्होंने खुद बता दिया कि अब एक पाली में जो एग्जाम कराना संभव नहीं है, दो या तीन पालियों में होगा। दूसरी बात, दो तीन पालियों की भी मैं आपको बताऊं कि आपको पता है कि ऐसा नहीं हो सकता आज, आज एग्जाम हो गया फिर मतलब पाँच छः दिन बाद एग्जाम हो गया, वो एक साथ ही होगा, चाहे दो पाली में हो या तीन पाली में हो, जैसे आज हो गया फिर कल हो गया फिर परसों हो गया। और अठारह फरवरी को एग्जाम होना नहीं है, मतलब एक दिन में नहीं होना है, उसके बाद फिर यूपी बोर्ड के एग्जाम भी होने। दूसरी बात मैं आपको बताऊं, एक इधर राम मंदिर का आपको पता है कि कल मतलब राम मंदिर का जो है उद्घाटन होना है, तो इस समय पूरी मतलब यूपी के जितने भी डिपार्टमेंट हैं, यूपी का पूरा केंद्र ही समझ लीजिए और पूरा मतलब भारत समझ लीजिए, सबका जो ध्यान है इस टाइम पे वो है राम मंदिर पर, ठीक है। तो इसलिए अभी दो तीन दिन आपके एग्जाम को लेकर के कोई भी अपडेट नहीं आनी भर्ती बोर्ड की ओर से, लेकिन आप अपने अच्छे तरीके से तैयारी करते रहिए और इसी वीक में आप ये मान करके चलिए कि इसी वीक में लगभग मैं आपको बता रहा हूं कि आपके एग्जाम की डेट को लेकर के कुछ न कुछ कंफर्म हो जाएगा। और ये बिल्कुल कंफर्म समझ लीजिए कि और भी कोई नई डेट होगी या कुछ भी जैसे भी होगा तो आपको इसी महीने में सब कुछ पता चल जाएगा, यानी कि लास्ट तक सब कुछ पता चल जाएगा अगर आपका एग्जाम 18 फरवरी को हुआ तो। भर्ती बोर्ड को भी पता है कि एक दिन में एग्जाम कराना 18 फरवरी का 50 लाख विद्यार्थियों का, 50 लाख की संख्या है मान ली मतलब रजिस्ट्रेशन की, लेकिन उसमें से दो चार छह लाख कैंसिल भी हो गए, लेकिन ऐसा नहीं है कि इतने कैंसिल होंगे कि बीस पच्चीस लाख ही बचे, ऐसा मुश्किल से दो चार छह लाख बस इतना ही कैंसिल होगा, ठीक है। तो इसलिए एक दिन में एग्जाम होना बहुत तरीके से मुश्किल है। अब बात आती है कि हम क्या मार्च में होगा एग्जाम हमारा या पहले होगा बाद में होगा।
तो देखिए इसके लिए अभी आपको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि जब तक भर्ती बोर्ड मतलब अपनी ओर से कुछ ऑफिशियल नहीं बता देता है या मतलब कुछ विभागीय नोटिस आपको कहीं से या मुझे पता नहीं चलते, तब तक ये सारी चीज़ें हमें पता नहीं चलेगी किसी भी तरीके से। तो इसलिए आपको मैं बिल्कुल सच बता दूं, किसी धोखे में नहीं रख रहा हूं, लेकिन अभी आप 18 फरवरी को मानकर ही तैयारी करिए जब तक कोई किसी तरीके से अपडेट नहीं आ जाती। तो ये सारी जानकारी थी आप सभी के लिए एग्जाम को लेकर। आप बहुत ज्यादा परेशान है कि भैया सच में अठारह फरवरी को होने वाला भी है नहीं, क्योंकि आपको पता है अठारह फरवरी का इतना ज्यादा टाइम भी नहीं चाहे। तो आपको ऐसा लग रहा है कि मतलब इन्होंने रेडियो ऑपरेटर की तो पहली डेट बता दी थी कि इस महीने में होगा, इस डेट इस डेट के बीच में होगा, लेकिन हमारे कांस्टेबल के एग्जाम को लेकर के कुछ नहीं बता रहे हैं, ठीक है। तो वो इसीलिए नहीं बता रहे, एक तो मतलब उनकी अभी संशय खुद बनी हुई है कि अठारह फरवरी को एग्जाम कैसे होगा कैसे नहीं होगा। दूसरी बात, इधर जो सबसे ज्यादा जो बड़ी बात है वो ये है कि सबका जो ध्यान है राम मंदिर पर है, ठीक है। तो इसलिए आप अपनी अच्छे तरीके से तैयारी करिए। और अगर आप UP पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो आपसे एक प्रश्न पूछूंगा, उसका आंसर आप जरूर देना अगर आप अच्छे तरीके से तैयारी कर रहे हैं तो। काकोरी कांड कब हुआ था? आपको आंसर देना है काकोरी कांड है वो किस वर्ष में हुआ था। अगर आपने अच्छी तरीके से तैयारी की है तो मैं विश्वास करता हूं कि आप इसका जो आंसर है वो कमेंट में देंगे सही सही, ठीक है। तो दोस्तों आज बस मुझे यही जानकारी देनी थी आप सभी के लिए। और भी आपको कोई डाउट रहता है, कोई प्रश्न है, कुछ भी है, वो आप कमेंट में जरूर करिए। हमारा टेलीग्राम ग्रुप है उससे जरूर जुड़ जाइए, उसकी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अब मिलेंगे अगली नई वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, राम राम।